नमस्कार दोस्तों मध्यपरदेश मौसम चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। आज राप तक जारी रहेगा और एक्टिव रहेगा और मौसम विग्याग विबाग की माने तो अगले दो दिन के बाद बरसात और आंधी का दोर चलने का अनुमान अब भी लगाए जारा है वही दोस्तो मानसुनी बरसात बता जारा है कि यहाँ पर 20 जून के बाद यहाँ पर मानसुन मध्यापरदेश में एंट्री करेगा और मौसम विश्यसगो की माने तो यहाँ पर मध्यापरदेश में मौसम बरसात और आंधी का दोर जारी है रविवार को भिंड बढवानी और यहाँ पर दोस्तो जो है उमरिया नोगाओं में बरसात होई और बढवानी के सेंदों में सुबह बादल चाहरे और दूल भरी तेज आंधी और इसके बाद बरसात होने लगी मौसम विश्यस को कि माने तो प्रदेश में वेश्टन डिश्टर्बंस एक्टिवेस के चलते पिशले दो दिनों से बरसात और ओले गिरने की स्तेती बन रही है ऐसा ही दोर दोस्तों अगले दो दिनों तक जारी रेगा और इसका असर प्रदेश के कई इसों में देखने को मिलेगा और चक्रवाट ट्रफ लाइन की वज़े से मौसम में बदला हुआ है बिंड जिले में दोस्तों जो है रईवार को करीब 3 बच के 45 बजे तक बारिश होने लगी और करीब 1.5 गंटे तक बरसात का दोर चला तेज आओ है और बरसात से दोस्तों जो है तेज चुबनाली गर्मी से लोगों को रात मिली है इसी कारण बिंड शहर में दोस्तों जो है विबिन लागों पर गर्मी से रात मिली है मौसम विश्य सगोखी माने तो बढ़वानी के शेंद्वा शेहर में आजपस की लागों पर मौसम बदला उतार चड़ाव जारी है और यहाँ पर मध्यपरदेश के उमरिया और नोगाओं में भी बरसात हुई है उमरिया में 9 mm नोगाओं में 7 mm बरसात दर्च की गई और यहाँ पर तापमन भी काफी ज़्यदा उतार चड़ाव जारी रहा वहीं दोस्तों बोपाल इंदोर समेथ विबिन लाकों पर तेज आंदी के साथ बरसात मौसम में बदला देखा गया वह ताचड़ा भी जारी रहेगा और अगले 24-47 गंटों की दरण मौसम में बदला होगा लेकिन यहाँ पर बताया जारी की आने वाले मंगलवार के बाद मौसम साफ और सूस को जाएगा जी हाँ दोस्तों यहाँ पर मंगलवार के बाद मौसम सूस को जाएगा इंदोर बोपाल गौलेट जबलपूर में भी मांसुन अपने ते सिमा से देरी ते बाद पहुचेगा 20 जून के बाद ही यहाँ पर MP मौसम विबा की माने तो वर्तमान में दक्षिन पशिमी राजिस्तान पर एक चकरवत याओ का गेरा बना है उतर भारत में एक पशिमी राज़ बना हो पर गरत चमक के साथ बरसात होगी और तेज याओ के साथ परिवरतन भी देखने को मिलेगा मध्यप्रदेश मौसम विबा की माने तो नोतपा में नहीं पड़ी गर्मी यानि कि नोतपा के नोत दिन में दोस्तों बिल्कुल भी गर्मी देखने को नहीं मिली वह दोस्तों यहाँ पर एक के बाद एक पश्चिम विक्षम संक्री होने की वज़े से यहाँ पर मौसम में बदलाव देखने को मिला उताचडाव जारी रा और मिंड उमरिया बढ़वानी चतरपुर जिल्ले में भी कई इसों में तेज बरसा शुरू हो गई और मौसम में उताचडाव के साथ बरसाती मौसम देखने को मिला मध्यबर्देश मौसम विबा की माने तो यहाँ पर जमलपूर, कटनी, बोपाल, सिधी, बढ़वानी में भी बादल चाहरेंगे उताचडाव जारी और तेज आओ के साथ परिवर्तन देखने को मिलेगा मौसम विबा की माने तो यहाँ पर बेतूल, छिंदोड़ा, मंडला में भी चार से पान दिन बादल चाहरेंगे मौसम में हल चलोगी उताचडाव जारी और दिरे-दिरे कुछ चिलाकों पर गर्मी का परकोव बढ़ेगा तो कई जगों पर बारी मौसम में बदलाव के साथ उताचडाव आने के आसार भी जताए जारे यहाँ पर जाबो आ, टीकमगर, दमुआ से और साथ में शेडोल, शिवनी समेद मौसम में हल चले और कुछ चिलाकों पर बादलो के अवज़े और गर्मी का परकोव बढ़ने के आसार भी जताए जारे और यहाँ पर रिवा में भी दोस्तों दो दिन बादल चारिंगा और दिरे-दिरे गर्मी का परकोव बढ़ेगा तो मौसम में हल चलोगी उतार चड़ा अवज़ारी और कई जगों पर गर्मी का परकोव बढ़ने के आसार है बादल चैरिंगे बादल चैरिंगे था चलोगी उतार भी जतार भी जताह जारे expecting का बादल चैरिंगे काफी जगों पर बादलों के आउजए बनी हुई है और दिन में 37-38 से करीब ताप मर रहेगा बादल चैरिंगे मौसम मालचल उताचड़ा अवजारी और तेज आओ के साथ परिवर्तन होगा दार में 24-26 रात के समय तो दिन में 36-37 से करीब ताप मर रहेगा आज बरसाती मौ मौसम होगी बिजली चमके की मौसम है परिवर्तन होगा लगातार उताचड़ा अवजारी और मौसम में बदलाव आने के साथ आज कई जगों पर बारी बरसात भी देखने को मिल सकता है वह है दोस्तों यहां पर बता है जार की विबिन लाको पर उज्जन का भी मौसम बद हो के साथ बादलो के हुजे भी देखने को मिल सकती है यहां पर इंदोर की बात के तो इंदोर में भी काफी मौसम में बदलावे उताचड़ा अवजारी है रात के समय इंदोर में 224-25 तो दिन में 36-38 से करीब ताप मार रेगा बादल चाहरी और तेज हो के साथ बरसाती मौसम और उताचड़ा अव देखने को मिल सकता है और कुछ इलागों पर दोस्तों जो है यहां पर बादल चाहरेने के कारण काफी गर्मी से रात मिल तो यह नजर आ रही है वहाई दोस्तों मनसोर की बात के तो 26-27 रात के समय तो दिन के समय यहां पर काफी मौसम में अलच अफजारी और तेज आओ के साथ मौसम में बदला होगा साज़ापूर की बात के साथ 25-26 रात के समय तो दिन के समय यहां पर 37-38 से करीफ ताप मर रहेगा बादल चाहरेंगे अलकी मौंदा मौनी मौसम में अलचल उताचड़ा अव दारी और तेज आओ के साथ परिवरतन और मौसम में बदलाव आतो यह नजर आएगा वह है दोस्तों यहाँ पर साजयापूर के साथ विदी सामे रात के समय सताइस तो दिन में 37-38 से करीब ताप मर रहेगा 40 के आसपास ताप मर रहेगा बादल चाहरिंगे मौसम में बदलाव उताचडा अफजारी और तेज अगो के साथ परिवर्तन और कुछ-कुछ इलाकों पर बारिश से बारी बादल चाहरिने को लेकर अलड जताहर है शोपूर की बात के तो 37-37 रात के समय तो दिन के समय यहाँ पर 37-40 के आसपास ताप मर रहेगा बादल चाहरिने के मौसम में चलोगी उताचडा अफजारी रहेगा तेज अगो के साथ बदलाव और बारिश होने और मौसम में बदलाव होने के आसार भी जताहर है यहाँ पर मौसम विश्य से को कि माने तो अशोग नगर में 26-37 रात के समय तो दिन के समय दोस्तो 37-37 से करीब ताप मर रहेगा बादल चाहरिनगे उतारचडा अफजारी और तेज अगो के साथ मौसम में बदलाव और कुछ इलाकों पर गर्मी का प्रकॉप तो कई जगों पर बारी मौसम में बदलाव होने के आसार भी जताहर आ रहे है वाई दोस्तो शतना की बात के तो 37-37 रात के समय दिन में गर्मी का प्रकॉप है 40-40 से करीब ताप मर रहेगा बादल चाहरिनगे और कुछ इलाकों पर बारी से बारी गर्मी देखने को मिल सकती है यहाँ पर गुना की बात के तो रात के समय 26-37 रात तो दिन में 37-38 से करीब ताप मर रहेगा बादल चाहरिनगे मौसम में अलचल उतार चड़ा उजारी और तेज आओ के साथ परिवर्तन देखने को मिलेगा वही दोस्तों मौसम विबा की माने तो खंड़वा का भी मौसम बदल रहे है खंड़वा में रात के समय 37-37 दिन में 40 के आज़ पास ताप मर रहेगा बादल चाहरिनगे मौसम में बदला होगा उतार चड़ा उजारी रहेगा तेज आओ के साथ परिवर्तन और कुछ-कुछ इलाकों पर बारिज से बारी गर्रिमी का प्रकोप और मौसम में बदला हो आने के आसार भी जतायज आ रहे है वही दोस्तों मौसम विच्छे से को की माने तो दिन्डोरी में बरसाती मौसम है बादल चाहरेंगे उतार चड़ा अवजारी रहेगा तेज आओ के साथ परिवर्तन और कुछ-कुछ इलाकों पर बारी से बारी बदला होतो है नजर आएगा परिवर्तन और काई जगों पर गर्मी से तोड़ी रहात है